Namaskaar Dosto, स्वागत है आपका techtalks21 के एक और नए एपिसोड में। इस एपिसोड में मैं बात करने वाला हूँ एक नए फ़ोन के बारे में, जो कि है oppo का नया A54। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने, oppo का नया A54। इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में, इसके First Look के बारे में, क्या है इसका प्राइस, क्या है इसकी क्वालिटीज़ और क्या है इसकी परफॉर्मेंस। इस वीडियो में फुल डिटेल में आपसे इसी बारे में बात करने वाला हूं। अगर आप इस फ़ोन को अपना बनाना चाहते हैं तो वीडियो को जल्दी से लाइक एंड शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप इसे किसी एक लकी व्यूअर का ये फ़ोन हो जाए। आने वाले फाइव मंथ्स में मैं इसी फ़ोन का Giveaway करने वाला हूँ, तो बिना समय गवाए हुए लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट कर दीजिए एक अच्छा सा, ताकि आप Giveaway में पार्टिसिपेट कर सकें। तो बिना समय गवाए हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों करते हैं बॉक्स की सील ब्रेक और देखते हैं इसमें ऐसा क्या खास है। जल्दी से बॉक्स की सील हटाते हैं, देखते हैं इसमें क्या है। बॉक्स हो किया ओपन, यहाँ पर है कुछ एक बॉक्स जिसमें है होगा शायद से एक कवर। जी हाँ, इसमें एक कवर ही होगा। कहाँ से खोलना है इसको? ये खोल लिया। यह है एक ट्रांसपेरेंट कवर, एक सिलिकॉन कवर जो कि गिरगिट की तरह बहुत जल्दी रंग बदल लेगा, यानी कि हो जाएगा पीला। तो फेंकते हैं इसको साइड पे। तो हमारे हाथ में आता है oppo का नया ब्रांड न्यू फ़ोन। जी हाँ दोस्तों, देखने में इसकी First Look कुछ ऐसे है। मेरे पास है ये अलग कलर, यानी इसमें तीन कलर अवेलेबल हैं, एक ब्लैक, एक ब्लू और ये गोल्ड। जी हाँ दोस्तों, गोल्ड कलर में काफ़ी ज़्यादा ये अच्छा लग रहा है, इसकी फिनिश काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और अगर मैं बात करूँ इसके फ़ोन को क्वालिटीज़ को लेकर, तो इसको करते हैं जल्दी से बूट। बूट करने के बाद अब देखते हैं इसके अंदर ऐसा क्या खास है। जितनी देर फ़ोन हो रहा है बूट, इतनी देर हम देखते हैं बॉक्स के अंदर और क्या क्या है। इसको हटाने के बाद ये है एक सिम ट्रे इजेक्शन टूल, बाकी कुछ ज्ञान से भरी बातें। यहाँ पर है एक 18 वाट्स का फास्ट चार्जर और ये type A to type C cable, यानी कि कुछ भी इसमें ऐसा खास नहीं है। तो इसको हटाते हैं साइड पे। परफॉर्मेंस तो काफ़ी अच्छी है लेकिन, और ये हो गया फ़ोन ऑन। अब, अब खोलते हैं इस फ़ोन को और देखते हैं इसमें ऐसा क्या खास है। ये किया हमने फ़ोन ओपन, जानते हैं इसकी डिटेल्स। तो यहाँ पर है हमारे पास अबाउट सेटिंग्स में जाकर इसकी डिटेल्स। तो ये है Android 10 version based Oppo A54। तो ये है MediaTek P35 के साथ आने वाला फ़ोन। देखते हैं इसकी फ़ोन की First Look. यहाँ पर है एक फिंगरप्रिंट सेंसर, ऊपर देखें तो ऊपर कुछ भी नहीं है। पीछे है एक Triple Camera setup जिसमें कि है Primary कैमरा 13 मेगापिक्सल्स का और बाकी दो टू टू मेगापिक्सल के, और साथ में है एक साइड में सेल्फी फ्लैश। और बात करें फ्रंट व्यू की तो यहाँ पे है एक 16 मेगापिक्सल्स का पंच होल कैमरा। और बात करें अनदर साइड की तो यहाँ पर है एक सिम ट्रे इजेक्शन टूल। यहाँ पर आपको दिखती है पिन डालने को अप एंड डाउन बटन। और नीचे देखें फ़ोन की तरफ तो यहाँ पे है उनका चार्जिंग स्लॉट, हेडफोन जैक और प्यारा सा स्पीकर, और यहाँ पे है एक नाइस कॉन्सलेशन का जैक। तो फ़ोन को खोलकर देखते हैं कि इसमें ऐसा क्या खास है। बात करें फ़ोन के इंस्टॉल्स ऐप की तो यहाँ पर कुछ भी बकवास नहीं है। यहाँ पर है ऐप, ऐप oppo के कुछ अपने ऐप्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऐप्स और बाकी कुछ भी नहीं। यहाँ पर फालतू का कुछ भी नहीं है। अबाउट फ़ोन में जाकर हम इस फ़ोन की डिटेल के बारे में पता करते हैं। तो ये फ़ोन की शुरुआती कीमत जो है वो है चौदह हज़ार चार सौ नब्बे रुपये, यानी कि साढ़े चौदह हज़ार। और ये स्टार्टिंग वर्जन है इसका फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी की स्टोरेज के साथ। तो ये है एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर के साथ आने वाला फ़ोन जिसमें कि है MediaTek Helio P thirty five processor और बाकी बहुत कुछ। तो मेरे हाथ में है एक six G B RAM one twenty eight G B का स्टोरेज का वेरिएंट और यहाँ पर है आपको दिखता है एंड्रॉयड टेन का वर्जन, यानी कि ये फ़ोन इतना भी खास नहीं है। यहाँ पर बेसिक एंड्रॉयड टेन ही दिया हुआ है, ना कि एंड्रॉयड इलेवन। लेकिन अपडेट के बाद इसमें भी एंड्रॉयड इलेवन जो है आपको देखने को मिल जाएगा। बात करें इसके कैमरा की तो कैमरा कुछ ज़्यादा खास नहीं है, रेयर। अगर हम बात करें इसके फ्रंट कैमरा को लेकर तो फ्रंट कैमरा काफ़ी ही ज़्यादा अच्छी आपको फ़ोटोज़ दे सकता है, क्योंकि इसमें है 16 मेगापिक्सल का पंच होल कैमरा। बात करें इसके फ़ोन की लुक की तो लुक काफ़ी प्रीमियम लगती है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, ये बाकी फ़ोन्स की तरह इतना भी बेकार कलर नहीं है, काफ़ी अच्छा कलर है ये। देखें फ़ोन के कवर में तो यहाँ पर फ्रंट में कुछ फ़ोन की ब्रांडिंग है, यहाँ पर है oppo और आईसीआईसी की ब्रांडिंग और यहाँ पर पीछे कुछ डिटेल्स दी हुई है जिसमें की है फाइव थाउजेंड एम एच की लॉन्ग लास्टिंग बैटरी, एटीन वाट्स का fast charger, eye care punch hole display और सिक्सटीन मेगापिक्सल का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेल्फी कैमरा। तो यहाँ पर मेरे हाथ में है मेरे हाथ में है six G B RAM, one twenty eight G B का स्टोरेज। बात करें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर की तो ये काफ़ी ज़्यादा तेज़ है और अगर हम बात करें फेस अनलॉक की तो ये भी काफ़ी ज़्यादा तेज़ है, यानी कि फ़ोन तो काफ़ी अच्छा है। और प्राइसिंग के हिसाब से ये है फिफ्टीन थाउजेंड वाला वेरिएंट, तो प्राइसिंग के हिसाब से इसकी स्पेसिफिकेशंस काफ़ी हैं, लेकिन oppo ने जो रियर कैमरा है वो काफ़ी कम दिया है, यानी कि पंद्रह हज़ार में बाकी फ़ोन्स में फोर्टी एट मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है, लेकिन इसमें दिया है सिक्सटीन मेगापिक्सल का कैमरा, तो ये काफ़ी ऑड लगता है oppo के फ़ोन्स में। और इसके हम वेरिएंट्स की बात करें तो इसमें है फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी, यानी कि फ़ोन तो काफ़ी देर तक चल ही जाएगा। तो यहाँ पर ऐप्स बैकग्राउंड काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। बाकी देखें ऑप्शंस तो ऑप्शंस भी कम ही हैं। नियर बाय शेयर इसमें अवेलेबल है और गूगल असिस्टेंट भी इसमें अवेलेबल है। और अगर हम बात करें इसके वॉइस को लेकर तो यार गाना बजाना तो बनता है, तो देखते हैं इसको कैसे है इसकी वॉइस। तो आप सजेस्ट करें कमेंट में कि इसमें ऐसा कौन सा गाना बजाया जाए ताकि इसकी वॉइस जो है वो अच्छे से टेस्ट की जाए। मैं तो यहाँ पर बास बूस्टेड सॉन्ग्स को टेस्ट करने वाला हूँ, यानी कि देखते हैं कैसे चलते हैं ये। यार ये यूट्यूब की एड्स तो नाम नहीं लगते कि ख़त्म होने की।
Hi guys, I'm Yami Gautam and listen to the latest songs from my film Guinea Wed Sunny on Wynk Music app.
यार इनको हटाओ पीछे। आप करते हैं वॉइस टेस्ट। तो अब है फाइनल टेस्टिंग वॉइस,
हिना खान और शहीर।
इसको करते हैं स्किप।
I can't do this. मुझसे नहीं होगा।
भाई अपने ब्रेकअप के।
भर मैं तेरी तू मेरा।
तो भाई वॉइस तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और बस फिलहाल वीडियो से इतना ही। वीडियो कर दीजिएगा लाइक एंड शेयर और चैनल को कर सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए और कमेंट में कोई भी एक अच्छा सा कमेंट कर दीजिए ताकि ये फ़ोन आपका हो जाए। और अगर आपके पास कोई भी सवाल या सुझाव हो इस फ़ोन को लेकर तो कमेंट में जाकर ज़रूर बताइएगा। तो बस फिलहाल वीडियो से इतना ही। वीडियो कर दीजिएगा लाइक एंड शेयर और चैनल को कर सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए और कमेंट में कोई भी एक अच्छा सा कमेंट कर दीजिए ताकि ये फ़ोन आपका हो जाए। और अगर आपके पास कोई भी सवाल या सुझाव हो इस फ़ोन को लेकर तो कमेंट में जाकर ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, क्योंकि मैं आपके लिए रोज़ाना ऐसे ही Tech के लिए अमेजिंग वीडियोस लाता रहता हूँ। तो दोस्तों टिल then good bye, जय हिंद, बाय बाय।